दोस्तों, यदि आप जीएसटी में पंजीकृत व्यापारी हैं और आपका पंजीयन रेगुलर में है और आप इसे कंपोजिशन में कराना चाहते हैं तो 31 मार्च जो है इसकी अंतिम तिथि है। अगर आप 31 मार्च के पहले रेगुलर से कंपोजिशन में नहीं कराएँगे तो आप 24-25 में कंपोजिशन के रिटर्न नहीं भर सकते, आप रेगुलर में ही रहेंगे। कंपोजिशन में क्या होता है, सामान्यतः ट्रेडर और मैन्युफैक्चरर जो है वो जितनी भी उनकी टर्नओवर होती है उसका एक परसेंट उनको टैक्स भरना पड़ता है और बाकी सभी झंझटों से वो मुक्त हो जाता है। हर तीन महीने में क्वार्टरली रिटर्न के रूप में उसे एक परसेंट टैक्स भरना पड़ता है और डिक्लेरेशन देना पड़ता है कि मेरी सेल इतनी है। जबकि रेगुलर में अगर आप पंजीकृत व्यापारी है तो आपको पता होगा कि हर महीने आपको रिटर्न भरनी पड़ती है, हर महीने टैक्स भी आपको भरनी पड़ती है। तो अगर, अगर आपको एक बार आप चेक कर लीजिए अपने कंसल्टेंट से कि अगर आपको कंपोजिशन में फ़ायदा है तो 31 मार्च के पहले आप कंपोजिशन में कन्वर्ट हो जाइए।